हेलो दोस्तो मैं हूँ रिशी केश और आप बेख रहे हैं स्पोर्ट्सकॉप और आज इस फिडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूँ दा हंडर्ड क्रिकेट के मुकाबले की जो की खेला जाएगा नॉर्दन सूपर चार्जर्स वर्सिस ओवल इन्विंसिबल्स के बीच में लीड्स के हेडिंगली क्रिकेट स्टेडियम के अंदर 31 जुलाई को रात के स 10 बजे से और इस मुकाबले की लाइफ स्ट्रीमिंग होने वाली है फैन कोड की उपर और अगर आप फैंटैसी क्रिकेट खेलते हो आप मुझे टेलिग्राम पर जॉइन करना बिल्कुल मत भूलिएगा वहाँ पे आपको दे हंडर्ड क्रिकेट के मैंस मुकाबलों के और जल्दी से मैं को टेलिग्राम पर जॉइन कर लेना है और अगर आप फैंटैसी क्रिकेट खेलते हो तो आप उसके टीम फैंटू बले की उपर बनाना बिल्कुल भी मत भूलिएगा जहां पे आपको सभी बड़े मुकाबलों के अंदर फ्री एंट्री मिलती है कॉंटेस जोइन करने के लिए यानि आप बिना इन्वेस्ट के विनिंग कर पाओगे साथ ही में यहाँ पे एंट्री फीस पी काफी कम है यानि काफी कम पैसा आप इन्वेस्ट करो विनिंग आपकी काफी जादा अच्छी होने वाली है उसके लावा आपको यहाँ पे युनीक फीच में लिंक मिल जाएगा अगर आप मैं रेफर कोट स्पोर्ट को अप्यूज करोगे आपको बोनस कैश्व मिलेगा तो डाउनलड करो फैन टू प्ले को और विनिंग करनी स्टार्ट कर दो अगर मैं बात करता हूँ पिछ रिपोर्ट के बारे में तो कुछ ही दिन पहले इसी मैदान की उपर इंगलेंड और पाकिस्तान का मुकाबला खेला गया था T20 वहाँ पे ये पिछ बल्ले बाजी के लिए काफी शांदा रहा था तो उमीद करते हैं वैसा ही पिछ होगा इस मुकाबले के अंदर भी सबसे पहले मैं बात करता हूं Northern Super Chargers के बारे में जो की अपनी स्टार्टिंग के दो मुकाबले हार चुका है वह इनका तीसरा मुकाबला बारिश की वज़े से अबेंडन हो गया था तो एक बहुत ही बड़ा मुकाबला Northern Super Chargers के लिए ये टीम अब बेंड स्टोक्स को मिस करने वाला है पूरे सीजन के अंदर जो की काफ़े बड़ी दिक्कत की बात है इस टीम के लिए पर अच्छी बात ये है इनके कप्तान फावडू प्लसी उमीद करते हैं इस मुकाबले में खेलने वाले हैं वो स्टार्टिंगे तीन मैच मिस कर चुके हैं कंकरजन सिटम्स की वज़े से दिक्कत यारी इस टीम के लिए इनकी बल्ले बाजी पूरी तरह से फ्लॉप हो चुकी है केवल हैरी बुरूप ने दो मुकाबल में सौर अनमारे हैं हैरी बुरूप ने काफी कमाल खेला पर उसके लावा कोई कुछ खास करने पाया उमीद कर दे क्रिस लिन अच्छी बल्ले बाजी करेंगे इस मुकाबले के अंदर लिन एक काफी शानदार प्लेरे शॉटर फॉर्मेट के अंदर उन पे निगार हैने वाली है और एडम लाइद का ये होम ग्राउंड होने वाले टी ट्वेंटी बलास्ट का भी तो लिद सेवी टीम अच्छी ओपनिंग की उमीद करने वाला है गेनबाजी काफी डीसेंट इस टीम के पास में मुझीवूर हमाने टी ट्वेंटी स्पेशलिस गेनबाज हैं जिन्होंने छे मुकाबलों के अंदर दस विकेट निकाले थे एक काफी बड़ा पार्ट प्ले करेंगी वो इस टीम के लिए साथी में कैलम पार्किंसन भी काफी अच्छे लेफ्ट आम स्पिनर है बारा विकेट निकाले टी ट्वेंटी बलास्ट में एक जैन्रन विकेट टेकर है और आदिल रशीत की रूप में एक और काफी अच्छा इंटरनेशनल लेवल का लेक्स पिनरेस टीम के पास में जो की बहुत की शांदा विकेट ले सकता है डेविट विली की उपर वापस निगा रहने वाली है डेविट विली को लेफ्ट आम सीम बॉलिंग अच्छी एकरनी पड़ेगी इस टीम के लिए तो नॉर्डन सूपर चार्जर को अपनी बैटिंग सुधारनी पड़ेगी फाफ दूर प्लसी टीम है जो काफी अच्छी बात होने वाली है उसके लाओं में को लगता है कि बैन स्टोक्स की बॉलिंग को कंपनसेट करने के लिए जॉर्डन थॉम्सन को ये मौका मिल सकता है जॉर्डन थॉम्सन ने यौक शायर के लिए काफी अच्छा खेला था टी ट्वेंटी ब्लस्ट के अंदर तो अगर मैं बात कर लेता हूँ इनकी प्लेंग के लिए उनके बारे में तो नॉर्डन सूपर चार्डर्स के लिए ओपन कर सकते है एडम लाइथ और क्रिस लिन नमबर तीन के उपर आपके आजाते है फाव डू प्लसी नमबर चार पे हैरी ब्रूक नमबर पाँच पे जोश सिम्सन नमबर चै क्यूपर जॉर्डन थॉम्सन नमबर साथ पे डेविड विली फिर मुझीबू रहमान आदिल रशीद, कैलम पाकिसन और ब्राइडम कार्स तो जरूर से एक काफी बड़ा मुकाबला नॉर्डन सूपर चार्डर्स के लिए अब मैं आपसे बात करता हूँ ओवल इन्विंसिबल्स के बारे में जिनका दो में से एक मुकाबला में टीम को जीत मिली और एक मुकाबला इनके बारिश की वज़े से अबेंडन हो गया था ये टीम भी अपने स्टार ओल्राउंडर सैम करन को मिस करेगा पूरी टॉर्नमेंट के अंदर सैम करन ओपन भी करते हैं इस टीम के लिए उसके अलावा उनकी लेफ्ट आम पेस बॉलिंग भी काफी शांदार रहती है टीम की बल्ले बाजी रिलाय करने वाली है जेसन रॉय की उपर रॉय काफी शांदार फॉर्म बे रहते है पाकिस्तान में खिलाफ उमीद करते हैं अच्छी बल्ले बाजी करेंगे Colin Ingram ने भी पहले 100 मुकाबले में काफ़ी तगडी बल्ले बाजी करी थी Ingram में काफ़ी अच्छे T20 स्पेशलिस्ट है उनको experience ने खेलने का और Sam Billings ने भी पहले मुकाबले के अंदर एक match winning पारी खेली थी Sam Billings भी T20 फॉर्मेट के एक काफ़ी अच्छे बल्ले बाज है सुनील नरायम को pin छीटर करोल मिलेगा इस मुकाबले के अंदर भी वो नमबर 3 पे बल्ले बाजी करेंगे उसके अलावा उनकी spin balling भी काफ़ी शानदा रह सकती है इस मुकाबले में Oval की team के लिए अगर मैं बात करता हूँ गेंदबाजी के बारे में तो Tom Curran भली expensive रहते हैं पर Tom Curran T20 फॉर्मेट के अच्छे विकिट टेकर है यहां उनसे उम्मीद रहने वाली है Nathan Sauter एक काफ़ी अच्छे spin गेंदबाज है उनको आमने T20 बलास्ट के अंदर भी देखा था और यह टीम में ज़रूर जीतना चाहेगा इस मुकाबले में अगर मैं बात करता हूँ ओवल इंविंसिबल्स की प्लेइंग 11 के बारे में तो इनके लिए ओपन कर सकते हैं जेसन रॉय और विल जैक्स नमबर तीन पे सुनील नारायान नमबर चार पे सेम बिलिंग्स नमबर पांच पे कॉलिन इंगरम नमबर छै पे लॉरी इवन्स नमबर साथ पे जॉर्डन क्लार्क फिर टॉम करन, नेथन साउटर साकीम महमूत और रीस टॉपली तो जरूर से ओवल के लिए भी बड़ा मुकाबला है, आप कमेंट करके बता है मुकाबला कौन जीतेगा वो टीम होगी ओवल इंविंसिबल्स वो टीम होगी नॉर्डन सूपर चार्जर्स आप बताओं मुझे कमेंट करके और इस मुकाबले की फेंटेसिटीम आने वाले स्क्रेंग की उपपर तो मुझे लगता है इस मुकाबले के अंदर नॉर्डन सूपर चार्जर्स को पहली जीत मिलने वाली ये पतन इंट्यूशन आ रहा है, बले ये टीम दो मुकाबले हाड़ चुकी है, पर अगर फाफ डू प्लसी खेलते हैं, ये बड़ी बात है अगर फाफ खेले, तो मुझे लगता नॉर्डन को फायदार होने वाला है उमीद करता हम वीडियो को पसंद आई होगी अगर आपको वीडियो पसंद आई होगी सब्सक्राइब पर चनल को इस तरह वीडियो देने के लिए मुलाकातों के आप सगले वीडियो के अंतोर याद रखिएगा स्पोर्ट नहीं तो कुछ नहीं